लोकतंत्र का उत्सव मनाया और मनाते जा रहे हैं। और ऐसे ऐसे समय में जब देश में हमको लग रहा है कि लोकतंत्र का पतन होता जा रहा है, ऐसे समय में ये लोकतंत्र का उत्सव मनाना और भी ज़्यादा ज़रूरी है और इस मशाल को जलाए रखना और भी ज़रूरी है। <clears throat> तो देखिए, लोकतंत्र की हिफाजत करना, हमारे संविधान की हिफाजत करना, हमारे मौलिक अधिकारों की हिफाजत करना, इन सब का दायित्व हमारे संविधान में न्यायपालिका को दिया गया है। कई लोग सोचते हैं कि न्यायपालिका का तो काम है जो झगड़े, जो लीगल डिस्प्यूट्स होते हैं उनको सुलझाना, लेकिन एक बहुत बड़ा दूसरा जो दायित्व हमारे संविधान ने न्यायपालिका को दिया है वो है हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा करना, संविधान की रक्षा करना, लोकतंत्र की रक्षा करना और विधायिका और कार्यपालिका को अपने अपने दायरे में रखना। और अगर हम आज ये सवाल पूछें कि क्या इस कसौटी पर कि हमारे मौलिक अधिकारों की रक्षा हो रही है, हमारे संविधान की रक्षा हो रही है कि नहीं, हमारे लोकतंत्र की रक्षा हो रही है कि नहीं, क्या कार्यपालिका और विधायिका को अपने अपने दायरे में रखा जा रहा है, तो उसका ईमानदार जवाब होगा कि बहुत कम, बहुत कम। आज तो हम देख रहे हैं कि सिर्फ हमारे मौलिक अधिकारों को ही नहीं कुचला जा रहा, सिर्फ लोकतंत्र को ही नहीं दबाया जा रहा, सिर्फ संविधान का भी पतन नहीं हो रहा, बल्कि सारी जो हमारी सभ्यता की वैल्यूज़ हैं उनका भी पतन होता जा रहा है। और उसके पीछे मेनली आज की मौजूदा सरकार है, जो लोग सत्ता में काबिज़ हैं वो लोग हैं। और <clears throat> अनफॉर्चुनेटली उसको रोकने का काम जो सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट्स को करना चाहिए था वो बहुत कम हो पा रहा है, करीब नहीं के बराबर ही हो पा रहा है। तो अगर हम देखें कि हमारे जो मौलिक अधिकार हैं इनकी कसौटी पर हम देखें कि कितना हमारा न्यायपालिका कितनी खरी उतर रही है, तो <clears throat> अगर हम लिबर्टी का इशू लें तो हम देखते हैं कि आज भीमा कोरेगांव के इतने सारे हमारे फाइनेस्ट ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट हिंदुस्तान के, उन सबको इतने साल से जेल में रखा हुआ है। कुछ लोगों को चार पाँच छः साल के बाद बेल दी गई है, लेकिन अभी भी बहुत सारे लोग उसमें से जेल में हैं, ट्रायल भी नहीं शुरू हुई। ये भी बाहर बात आ गई कि उनके ख़िलाफ़ जो चार्ज लगाया है वो झूठे चार्ज हैं और वो पेगासस का यूज़ करके उनके कंप्यूटर में कुछ ईमेल वगैरह डाल दी गई है, उसके आधार पर चार्ज लगाए गए हैं। ऐसे बिल्कुल बेबुनियाद बोगस चार्जेस कि आप प्रधानमंत्री की हत्या करने की साजिश कर रहे थे। मतलब जो बिल्कुल पीसफुल ह्यूमन राइट्स एक्टिविस्ट रहे हैं, जिन्होंने कभी भी कोई हिंसा नहीं करी या कहीं हिंसा का कोई वो भी नहीं किया, उन लोगों के ख़िलाफ़ इस तरह का चार्ज लगा दिया गया है और वो भी फैब्रिकेट करके, एविडेंस को फैब्रिकेट करके चार्ज लगाया गया है और छः साल हो गए, बेल भी नहीं हो रही, ट्रायल भी नहीं शुरू हुई। तो ये एक बहुत बड़ा फेलियर है हमारे न्यायिक व्यवस्था का कि ये सब होने दिया जा रहा है। उसी तरह से दिल्ली राइट्स के केसेस में उमर खालिद जैसे कई बहुत बढ़िया एक्टिविस्ट हैं जिनके हर स्पीच के वीडियोस हैं कि भाई उन्होंने कभी कोई हिंसा को नहीं उकसाया। हर बार वो ये कहते हैं कि भाई हमें हिंसा नहीं करनी है, हमको कानून नहीं तोड़ना है वगैरह वगैरह, <clears throat> हमको बिल्कुल पीसफुली इसका विरोध करना है। लेकिन फिर भी उन लोगों को जेल में रखा हुआ है, अभी तक उनकी बेल भी नहीं हुई, ट्रायल भी नहीं शुरू हुआ। ये सब इसलिए भी हो पा रहा है और इस तरह के तमाम और उदाहरण हैं। इसलिए भी हो पा रहा है क्योंकि ऐसे कानून बना दिए गए हैं, जैसे unlawful activities prevention act, prevention of money laundering act, ये सब जो हैं काले कानून हैं, क्योंकि इसमें एक तो खैर अनलॉफुल एक्चुअली ये टेररिज्म के ख़िलाफ़ एक कानून था, लेकिन उसमें डेफिनेशन में अनलॉफुल एक्टिविटी के डेफिनेशन में डाल दिया है questioning the territorial integrity of India amounts to unlawful activity, promoting disaffection against India amounts to unlawful activity. यानी कि अगर आप जब ये सेडिशन का मुद्दा सुप्रीम कोर्ट गया, सेडिशन का कानून अंग्रेज़ों ने बनाया था, promoting disaffection against the government amounts to sedition, और उसको बहुत सीरियस क्राइम डिक्लेयर कर दिया था।
उसको जब क्वेश्चन किया गया हमारे संविधान के बाद कि भाई ये तो हमारा मौलिक अधिकार है, अगर हमको लगता है कि सरकार कुछ गलत काम कर रही है तो सरकार के ख़िलाफ़ बोलना, सरकार के ख़िलाफ़ डिसअफेक्शन भी प्रमोट करना तो हमारा मौलिक अधिकार है, फ्रीडम ऑफ स्पीच में आता है ना Democracy. तो फिर सुप्रीम कोर्ट में एक कॉन्स्टिट्यूशन बेंच ने ये फैसला दिया कि हाँ ये बात सही है कि ये मौलिक अधिकार है और इसलिए इसको हम रीड डाउन कर देते हैं, यानी कि हम ये कह देते हैं कि जब तक कोई जना ऐसा नहीं कहता कुछ जिसको हम ये कह सकें कि वो हिंसा भड़का रहा है या पब्लिक डिसऑर्डर भड़का रहा है, तब तक सेडिशन का केस उसके खिलाफ नहीं चलाया जा सकता। ये कह दिया। लेकिन उसके बाद भी हम देखते गए कि भाई ये सेडिशन का चलता ही जा रहा है, चलता ही जा रहा है, लोग फिर भी कार्टून बनाते हैं Prime Minister को कैरिकेचर करने के लिए, उनके खिलाफ भी सेडिशन का केस बना दिया जाता है। <clears throat> कुछ भी कोई जना भी प्रधानमंत्री के खिलाफ, मुख्यमंत्री के खिलाफ कुछ बोल दे, उसके खिलाफ सेडिशन का केस बना दिया जाता है। तो हम लोगों ने फिर से, हम लोग सुप्रीम कोर्ट गए और फिर सुप्रीम कोर्ट ने फॉर्चुनेटली सेडिशन का जो अपराध है उसको स्टे कर रखा है। लेकिन उसी का एक स्लाइटली वे, वेरिए, slight variation unlawful activities prevention act में डाल दिया। उसमें लिखा था promoting disaffection against the government, यहाँ लिख दिया है प्रमोटिंग डिसअफेक्शन अगेंस्ट India. तो अब डिसअफेक्शन अगेंस्ट India, मान लीजिए अगर इंडियन गवर्नमेंट की आप कोई पॉलिसी या कोई, मान लीजिए अगर, अ, हिंदुस्तान की सरकार इंटरनेशनली, जैसे इज़राइल में आजकल गाज़ा के ऊपर, अ, हमला चल रहा है और इज़राइल का कोई नागरिक ये कहता है कि भाई ये इस तरह से हमला करना गलत है, हिंदुस्तान में अगर ऐसा होता तो उसको तुरंत अनलॉफुल एक्टिविटीज़ प्रिवेंशन एक्ट में कर लेते, you are promoting disaffection against India. तो, अ, एक तो इसमें ये प्रॉब्लम है। दूसरा, उसमें बेल का जो प्रोविज़न है बिल्कुल फ़र्क कर दिया है। नॉर्मल बेल का कानून ये कहता है कि bail is a right, jail is the exception, और आप बेल तभी डिनाई कर सकते हैं when a person is under trial और अंडर इन्वेस्टिगेशन, अगर तीन में से एक कंडीशन कम से कम प्रेजेंट हो, या तो ये एक जेन्युइन सीरियस एप्रीहेंशन हो कि अगर इसको बेल पर छोड़ दिया तो ये ट्रायल फेस ही नहीं करेगा, भाग जाएगा, दूसरा, अगर इसको बेल पर छोड़ दिया तो ये एविडेंस से टैम्पर करेगा। तीसरा, इसने बहुत एक घिनौना अपराध किया है, रेप मर्डर वगैरह का, ये सीरियल रेपिस्ट है, सीरियल मर्डरर है, इसको छोड़ दिया तो फिर से रेप और मर्डर करेगा। अगर इन तीन में से कोई भी कंडीशन प्रेजेंट नहीं है तो आपको बेल देनी पड़ेगी, ये नॉर्मल कानून है। लेकिन यूएपीए और पीएमएलए में बेल के बारे में जो प्रावधान है उसमें ये लिख दिया कि bail shall not be given unless the magistrate और द जज says that there is not even a prima facie case against the accused. अब इन्वेस्टिगेशन ख़त्म नहीं हुआ, ट्रायल शुरू नहीं हुई, कैसे कोई जना कह दे कि भाई there is not even a prima facie case against the accused. अगर कोई झूठा, मतलब आपने किसी का बिल्कुल झूठा 161 का स्टेटमेंट रिकॉर्ड कर लिया कि मैंने इसको देखा कि ये यहाँ पर ये कॉन्स्पिरेसी कर रहा था, कि मैंने इसको देखा कि यहाँ पर ये कर रहा था, बिल्कुल झूठा। अब वो झूठा है लेकिन ट्रायल के पहले तो हम उसको झूठा साबित नहीं कर सकते, लेकिन फिर भी बेल डिनाई कर दी जाएगी। और ऐसे काले कानून पीएमएलए, यूएपीए जैसे, जो कि बिल्कुल हमारे मौलिक अधिकार जो आर्टिकल 21 right to life and liberty का है उसके बिल्कुल खिलाफ हैं, उनको भी बजाय स्ट्राइक डाउन करने के सुप्रीम कोर्ट ने उल्टा कर दिया। अभी एक वटाली का जजमेंट दिया सुप्रीम कोर्ट ने, जिसमें ये कह दिया कि बेल देते समय आप ये भी नहीं देख सकते कि जो एविडेंस किसी के खिलाफ पुलिस ने बोला है कि भाई इसके खिलाफ ये एविडेंस है कि इसने ये अपराध किया, कि वो एविडेंस कानून में एडमिसिबल है कि नहीं, ये भी नहीं देख सकते बेल के समय, ये बोल दिया। तो बजाय उस कानून को स्ट्राइक डाउन करने के कि भाई ये तो हमारे संविधान में जो मौलिक अधिकार हैं उसके खिलाफ है, उल्टा कर दिया, उसको और ड्रैकोनियन बना दिया। तो अगर लिबर्टी के कसौटी पर देखें तो सुप्रीम कोर्ट और आज की judiciary, आज की न्यायपालिका बिल्कुल खरी नहीं उतर रही है। आर्टिकल 19 के राइट्स अगर हम देखें कि भाई फ्रीडम ऑफ स्पीच, जो सिविल राइट्स जिनको कहा जाता है, फ्रीडम ऑफ असेंबली, तो आज हम देख रहे हैं कि स्पीच के लिए जैसे त्रिपुरा का हम एक केस कर रहे हैं कि कुछ लोगों ने जब त्रिपुरा में बड़ा जब जल रहा था, जैसे आज मणिपुर जल रहा है, तो कुछ लोगों ने ट्वीट किया त्रिपुरा इज़ बर्निंग, उनके खिलाफ यूएपीए लगा दिया कि भाई तुम अनलॉफुल एक्टिविटी कर रहे हो।
कुछ लॉयर्स ने जाकर फैक्ट फाइंडिंग करी वहाँ और उसकी एक रिपोर्ट जारी करी, उनके ऊपर यूएपीए लगा दिया। असेंबली और प्रोटेस्ट के तो स्पेसेस करीब करीब बंद कर दिए हैं। अभी मैं कल अहमदाबाद में था, वहाँ पर एक ह्यूमन राइट्स की कॉन्फ्रेंस थी, तो उनको वो कॉन्फ्रेंस एक प्राइवेट जो वहाँ का पब्लिक इंटरेस्ट लॉयर है आनंद याग्निक, उसके दफ्तर के ऊपर जो टेरेस है उस पर रखने रखनी पड़ी, क्योंकि वहाँ पर सेक्शन 144 नहीं लगाया जा सकता। अदरवाइज़ पूरे सिटी में सेक्शन 144 लगाया हुआ है कि पाँच आदमी से ज़्यादा इकट्ठा नहीं हो सकते। यानी कि कोई प्रोटेस्ट, कोई मीटिंग आप होल्ड नहीं कर सकते। और इसको भी हमारी judiciary जो है चलने दे रही है। दिल्ली में ये चलता चला जा रहा है। हम लोगों ने एक केस किया था कि भाई इन्होंने तो पूरे सिटी में 144 लगा दिया, तब फिर सुप्रीम कोर्ट ने कुछ आदेश दिया, लेकिन आज भी ये हालत है कि पूरे सिटी में 144 लगा हुआ है, सिर्फ आप जंतर मंतर में प्रोटेस्ट कर सकते हैं और उसकी भी परमिशन लेनी पड़ेगी। <coughs> तो आर्टिकल 19 के राइट्स भी मतलब बिल्कुल कुचले जा रहे हैं, जो हमारे सिविल राइट्स हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट जो है देख रहा है, मूक दर्श मूक दर्शक बनकर बैठा हुआ है। आर्टिकल 14 को अगर आप लें <clears throat> तो आ, हमारे माइनॉरिटीज़ के ऊपर रोज़ हमले हो रहे हैं। यहाँ तो गुजरात तो खैर उसका लेबोरेटरी है, लेकिन यूपी में, मध्य प्रदेश में मतलब रिलीजियस प्रोसेशंस, हिंदू प्रोसेशंस निकाले जाते हैं मुस्लिम एरियाज़ के थ्रू, हर तरह के भड़काऊ गाने चलाए जाते हैं, लोग त्रिशूल, स्वॉर्ड्स, लाठी, बंदूक लेकर वहाँ से निकलते हैं, प्रोवोक करते हैं, और अगर किसी ने भी कुछ भी रेजिस्ट कर लिया, कई बार तो मस्जिदों में जाकर हिंसा भी करते हैं, और किसी ने अगर रेजिस्ट भी कर लिया तो उल्टा उन लोगों के ख़िलाफ़ केस बना दिया जाता है, जिन लोगों को जो विक्टिम्स हैं उन्हीं के ख़िलाफ़ केस बना दिया जाता है। अभी तो एक केस ऐसा आया यूपी का कि एलिगेशन ये था कि आपने रिलीजियस प्रोसेशन के ऊपर थूका, बाद में ये पता लगा कि जो लोग जिनके कहने के आधार पर उन्होंने एफआईआर दर्ज करी थी उन्होंने ही बोल दिया कि नहीं हमने तो ऐसा बोला ही नहीं था, लेकिन फिर भी उन लोगों को जेल में डाल दिया, और सिर्फ जेल में ही नहीं डाल दिया, उनके घर तोड़ दिए बुलडोज़र लगाकर। और ये बिल्कुल खुलेआम चल रहा है, जिसको बुलडोज़र जस्टिस कहते हैं। किसी भी कानून में इसका कोई इजाज़त नहीं है कि आप किसी का घर इस तरह से बुलडोज़ कर दें, ये कह के कि भाई इसने कोई अपराध किया है। पहली बात तो उसका अपराध प्रूव नहीं हुआ है किसी भी कोर्ट ऑफ लॉ में। आपने सिर्फ एलिगेशन लगा दिया कि इसने ये थूक दिया, कहीं प्रूव नहीं हुआ है। और दूसरी बात, अगर प्रूव भी हो जाए वो अपराध, तो उसका आप घर थोड़ी तोड़ सकते हैं। उसके लिए तो कानून में जुर्म है जो कि आप उसको सज़ा दे सकते हैं, घर थोड़ी तोड़ सकते हैं। पर यह सब चल रहा है और चीफ मिनिस्टर्स खुद सीना ठोक कर कहते हैं कि भाई हम तो बुलडोज़र चला देंगे। उन लोगों को बुलडोज़र चीफ मिनिस्टर कहा जाता है, बुलडोज़र बाबा उन चीफ मिनिस्टर्स को। लेकिन ये सब चलने दिया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट के पास भी ये मामले ले जाए जाते हैं, फिर भी नहीं रोका जाता। हेट स्पीचेस खुलेआम लोग दे रहे हैं, मंत्री लोग दे रहे हैं, ये जो गॉडमैन है ये लोग दे रहे हैं, जर्नलिस्ट दे रहे हैं हेट स्पीचेस खुलेआम। मतलब बहुत सीरियस ऑफेंस है हमारे कानून में, लेकिन उनको नहीं रोका जाता, चलने दिया जा रहा है। और उल्टा मतलब गवर्नमेंट जो है सेकुलर कंट्री में रिलीजन, रिलीजन को प्रमोट नहीं कर सकती, किसी भी रिलीजन को। पर यहाँ हम देख रहे हैं कि हिंदू रिलीजियस एक्टिविटीज़ में, मंदिर बनाने में, मंदिरों को प्रमोट करने में, हिंदू रिलीजियस टूरिज्म प्रमोट करने में सारी सरकारें लगी हुई हैं भाजपा की। पब्लिक पैसा खर्च किया जा रहा है और उसको अगर कोई क्वेश्चन करता है कोर्ट में, अभी जैसे हाल में हुआ यहाँ बम्बई में कुछ स्टूडेंट्स ने क्वेश्चन किया कि भाई ये छुट्टी क्यों डिक्लेयर करी जा रही है इसके लिए कि भाई मंदिर का उद्घाटन हो रहा है, तो उस पर उल्टा कोर्ट को, मतलब कायदे से तो उनको ये सरकार से पूछना चाहिए था कि भाई छुट्टी किस आधार पर आप डिक्लेयर कर रहे हैं। आपका ये जॉब नहीं है कि कोई रिलीजियस फेस्टिवल के लिए आप छुट्टी डिक्लेयर करें, लेकिन उल्टा आप पिटिशनर्स को डांट रहे हैं कि तुम्हारा कोई पॉलिटिकल मोटिवेशन होगा, जैसे यहाँ किया गया। तो <clears throat> मतलब रूल ऑफ लॉ की धज्जियाँ उड़ाई जा रही हैं, आपके आंख के सामने उड़ाई जा रही हैं, और कोर्ट जो है मूक दर्शक बन के बैठा हुआ है, कुछ करता नहीं, जबकि उनका दायित्व संविधान में दिया गया है कि भाई आपको मौलिक अधिकारों की रक्षा करनी है, लोकतंत्र की रक्षा करनी है, संविधान की रक्षा करनी है, और कार्यपालिका और विधायिका को अपने अपने दायरे में रखना है। तो ये क्यों हो रहा है? दूसरी बात, ऐसे ऐसे फैसले आ रहे हैं, अयोध्या का फैसला ही ले लीजिए, यानी कि जो लोग जिनको माना गया, जिनके खिलाफ प्रोसिक्यूशन हो रहा है कि आपने इलीगली मस्जिद तोड़ दी, जिनका कोई राइट नहीं है, 500 साल पहले क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था उसके आधार पर आपका कोई राइट नहीं बन, बनता, लेकिन उन्हीं को आपने वो ज़मीन दे दी कि भाई वहाँ पर मंदिर बना लीजिए। और उस जजमेंट में ये लिखा है कि भाई प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट आ गया है, अब आगे से कोई ऐसा विवाद नहीं हो सकता। लेकिन फिर भी जब ज्ञानवापी मॉस्क के ऊपर ये विवाद लोग शुरू करते हैं कि भाई हम देखना चाहते हैं कि यहाँ 500 साल पहले क्या था, हम खोद के देखना चाहते हैं, तो उसको सुप्रीम कोर्ट मतलब does not nip the mischief in the bud. Clear mischief हो रहा है, सुप्रीम कोर्ट का काम है, और वही जज जिन्होंने वो जजमेंट लिखा अयोध्या वाला, चाहे उसमें नाम नहीं है बट क्लियर है किसने लिखा है, वही जज उन्हीं के सामने आता है ये कि भाई आपने लिखा है कि प्लेसेस ऑफ वर्शिप एक्ट के बाद इस तरह का कोई विवाद किसी दूसरे प्लेस ऑफ वर्शिप पर नहीं हो सकता, क्योंकि 1947 में जो पोजीशन थी वही पोजीशन मेंटेन रहेगी, उसके पहले क्या था क्या नहीं था ये नहीं देखा जाएगा। लेकिन वो ज्ञानवापी मॉस्क के केस में भी उसको रोकते नहीं, कहते हैं नहीं नहीं ये तो एकेडमिक रिसर्च हो रहा है कि हम देखना चाहते हैं कि वहाँ पर अंदर क्या था, उसके पहले क्या था। मतलब <clears throat> उसी तरह से कश्मीर में कुछ हम्म, कश्मीर के फैसले में ये कह देते हैं, देखिए वो तो सारा ही जजमेंट गलत है मेरी राय में, आपने ये बोल दिया इफेक्टिवली कि गवर्नर्स रूल लगाकर या प्रेसिडेंट्स रूल लगाकर आप राज्य को आप इर्रिवर्सिबली बदल सकते हैं किसी भी राज्य को, यानी कि उसको आप यूनियन टेरिटरी बना सकते हैं, उसमें उसका आप विभाजन कर सकते हैं, क्योंकि उस समय स्टेट गवर्नमेंट तो है ही नहीं, आपने वहाँ प्रेसिडेंट्स रूल लगा दिया है, स्टेट असेंबली को आपने सस्पेंड कर रखा है या डिसॉल्व कर दिया है। तो इसलिए जो कॉन्स्टिट्यूशन में लिखा है कि भाई उसकी कम से कम राय लेनी पड़ेगी वगैरह वगैरह, उसका आप सब you can throw all that to the wind. मतलब 370 को अगर आप छोड़ भी दें, ये जो इशू था कि आपने <coughs> गवर्नर्स रूल लगाकर कश्मीर में उनकी बगैर कंसेंट से, उनसे बगैर कंसल्ट किए उस राज्य को बदल दिया, यूनियन टेरिटरी बना दिया, इस पर उन्होंने बोल दिया, एक तो ये बोल दिया कि हाँ प्रेसिडेंट्स रूल में प्रेसिडेंट तय कर सकता है, फिर बोल दिया कि अच्छा यूनियन टेरिटरी बन सकता था या नहीं बन सकता था, इसमें हम जाएंगे ही नहीं, क्योंकि सॉलिसिटर जनरल हमको अश्योर कर रहे हैं कि हम इसको रिवर्स कर देंगे। अरे सॉलिसिटर जनरल कौन होता है? कल वो मिहिर देसाई वहाँ थे, वो कह रहे थे कि पहले हम सुनते थे कि चीफ जस्टिसों के नाम से कोर्ट जाना जाता था अमेरिका में भी कि ये बर्गर का कोर्ट है, ये वॉरेन का कोर्ट है वगैरह वगैरह। अब तो सुप्रीम कोर्ट को जाना जाता है कि ये तुषार मेहता का कोर्ट है। <laughs> सो, अब चीफ जस्टिस का नाम भी नहीं आता। यानी कि आपने तुषार मेहता <laughs> वो कोई भी नहीं होते अश्योरेंस देने के लिए, वो कैसे, वो तो लेजिस्लेटिव एक्ट है ना, अगर आप उसको वापस स्टेट बनाएंगे यूनियन टेरिटरी से हटाकर तो वो तो पार्लियामेंट के थ्रू होगा, तो तुषार मेहता पार्लियामेंट का कैसे एश्योरेंस दे सकता है? लेकिन आपने वो मान लिया और बोल दिया कि अच्छा ये तो वापस हो जाएगा, तो इसलिए हमको ये सब तय करने की ज़रूरत ही नहीं है। अडानी हिंडनबर्ग वाले मामले में आपने ये बोल दिया, पहले तो ऐसी कमेटी बना दी जिसमें एक आदमी तो कि हम चाहते हैं कि ये इंक्वायरी करे कि भाई सेबी ने अडानी वाले मामले में ठीक से इन्वेस्टिगेशन किया कि नहीं किया। और उस कमेटी में कौन है? एक आदमी जो है वो अडानी का पार्टनर है, दूसरा आदमी अडानी का लॉयर है, तीसरा आदमी अडानी <clears throat> अडानी नहीं, तीसरा आदमी जो है उसका खुद इन्वेस्टिगेशन सीबीआई कर रही थी आईसीआईसीआई वाले स्कैम में।
आपने ऐसी कमेटी बना दी और आखिर में ये कह दिया कि हम ये भी नहीं देखेंगे कि डीआरआई ने डीआरआई ने 2014 में एक चिट्ठी लिखी जो हम लोग रिकॉर्ड पर लाए थे कि सेबी को कि देखिए अडानी ने सात हज़ार करोड़ से ज़्यादा ओवर इनवॉइसिंग से टैक्स हेवन्स में पैसा वो लोग साइफन आउट करके ले गए और वो पैसा यहाँ के स्टॉक मार्केट में उन्होंने लगाया है, लगता है अपनी कंपनियों में लगाया है। उसका भी आपने नहीं देखा। और जिन अखबारों ने वो सब डिटेल्स पब्लिश किए कि भाई कैसे ये दिखाई दे रहा है कि अडानी ने ही वो पैसा लगाया है जिसके कारण सारे रूल्स का वायलेशन हुआ है, वो भी बगैर देखे आपने बोल दिया कि नहीं नहीं सेबी जो कर रहा है बड़ा अच्छा है। तो <clears throat> हम ये देख रहे हैं कि इस समय सुप्रीम कोर्ट की स्वतंत्रता जो है पूरी तरह से चरमराई हुई है। ये बात ठीक है कि अभी भी कई अच्छे जजेस हैं, कभी-कभी कोई अच्छे जजमेंट्स आ जाते हैं सुप्रीम कोर्ट से। अभी वो बिल्किस बानो का बहुत अच्छा जजमेंट आया, बहुत अच्छी अच्छे जजेस ने वो जजमेंट दिया। हम लोग उस दिन आकलन कर रहे थे एक एक करके कि भाई कितने जजों को हम मानते हैं कि जो अच्छे हैं अभी भी सुप्रीम कोर्ट में, तो अभी भी हम ये कह सकते हैं कि एटलीस्ट वन थर्ड जजेस सुप्रीम कोर्ट में अभी भी अच्छे हैं। तो ये नहीं कह सकते कि सब गड़बड़ हैं, लेकिन ज़्यादातर का हम ये देख रहे हैं कि उनकी स्वतंत्रता चरमराई हुई है। तो ये क्यों हो रहा है, ये हमको समझना होगा। उसका एक कारण ये है कि जब बहुत स्ट्रॉन्ग फैसिस्ट गवर्नमेंट होती है तो कई बार जो जजेस बहुत स्ट्रॉन्ग नहीं होते, हिम्मत वाले नहीं होते, वो उनके सामने झुक जाते हैं, वो घुटने टेक लेते हैं। और कुछ हद तक तो इस वजह से हो रहा है क्योंकि ये जो सरकार है बहुत स्ट्रॉन्ग फैसिस्ट सरकार दिखती है, जैसे कि इमरजेंसी में मिसेस गांधी की सरकार दिखती थी, लेकिन इमरजेंसी में भी दस हाई कोर्ट्स ने ये बोला कि जब फंडामेंटल राइट्स सस्पेंडेड है तब भी हेबियस कॉर्पस मेंटेनेबल है। सिर्फ सुप्रीम कोर्ट में पाँच सीनियर जजेस में से चार डर गए, गिर गए, झुक गए और उन्होंने बोल दिया कि नहीं, हेबियस कॉर्पस मेंटेनेबल नहीं है। लेकिन आज जजों का कैरेक्टर बदल गया है थोड़ा। उस तरह के जो हिम्मत वाले जजेस उस समय थे इमरजेंसी के दौरान, वो और भी कम हो गए हैं। हैं, अभी भी हैं, थोड़े बहुत हैं, लेकिन बहुत कम हो गए हैं। तो इस वजह से कुछ तो उस, उसकी वजह से हो रहा है। दूसरा, जो पोस्ट रिटायरमेंट जॉब्स का जो ल्योर होता है, कोई जना ह्यूमन राइट्स कमीशन का चेयरमैन बनना चाहता है, एक साहब बन गए। उनके अगर आप फैसले देखें, सारे के सारे फैसले, एक फैसला आपको नहीं मिलेगा जो सरकार के खिलाफ हो। एक फैसला उन्होंने अडानी का बीस हजार करोड़ से ज़्यादा का फायदा सिर्फ एक आदमी ने कराया, जो आज ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन बने हुए हैं। <clears throat> और ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन बनने के बाद वो क्या कॉन्फ्रेंस करते हैं? हम ये कॉन्फ्रेंस करेंगे कि ह्यूमन राइट्स ऑर्गेनाइजेशंस कैसे ह्यूमन राइट्स में बाधा बन गए। और <clears throat> कुछ साहब हैं जो राज्यसभा में जाना चाहते हैं, राज्यसभा में बैठते नहीं हैं, अटेंडेंस नहीं होती, लेकिन जाना चाहते हैं। और सरकार को भी सूट करता है कि भाई इनको राज्यसभा में भेज दो, हम ये कह सकेंगे कि भाई एक मुख्य न्यायाधीश सुप्रीम कोर्ट के ये कहते हैं कि बेसिक स्ट्रक्चर डॉक्ट्रिन गलत। तो <clears throat> कुछ लोग गवर्नर बनना चाहते हैं, उनको गवर्नर बना दिया गया है, कई जजेस गवर्नर बन गए हैं। कुछ और कमीशंस ट्राइब्यूनल्स में जाना चाहते हैं जो कि जिसमें भी सरकार का कुछ हस्तक्षेप होता है, तो उसकी वजह से भी काफ़ी चरमरा गई है। जैसे अरुण जेटली ने एक बार पार्लियामेंट में बोला था कि the post retirement jobs influence pre retirement judgments, और ये बिल्कुल सही बात है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वो सिलसिला चलता चला जा रहा है। और उसमें आप दो चीज़ें कर सकते थे, या तो ये कहते कि भाई पोस्ट रिटायरमेंट जॉब्स नहीं दिए जाएंगे जजों को, या ये कहते कि उसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होगा, एक एकदम इंडिपेंडेंट कमेटी ही तय करेगी कि किस जज को कौन सा पोस्ट रिटायरमेंट जॉब दिया जाए। तो <clears throat> एक ये है कारण। तीसरा कारण ये है कि जो जुडिशल अपॉइंटमेंट्स हो रहे हैं, देखिए एक समय ऐसा था, I would say कि अप टिल 1980 समझ लीजिए, एक वो दौर था जिसमें दो अपॉइंटमेंट्स का मेन कंट्रोल सरकार के हाथ में था, जुडिशल अपॉइंटमेंट्स का, लेकिन उस समय सरकार ज़्यादा इंटरफेयर नहीं करती थी अपॉइंटमेंट से। जो चीफ जस्टिसेस वगैरह जो रेकमेंड करते थे उनको अपॉइंट कर दिया जाता था। 80 के बाद एक ऐसा दौर आया करीब 10 साल का, 8-9 साल का, जब ये हंसराज भरद्वाज लॉ मिनिस्टर वगैरह बन गए, जब सरकार पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट्स करने लगी। एक्चुअली उससे पहले भी हुआ था, जब सुपर सेशन हुआ, अ, पहला सुपर सेशन जो हुआ 1973 में, उसके बाद से शुरू हो गया था। तो <clears throat> बीच में जनता गवर्नमेंट के समय में तो बिल्कुल कोई इंटरफेरेंस नहीं होती थी सरकार की तरफ से, लेकिन उसके पहले थोड़ा 73 से शुरू हुआ। फिर सुप्रीम कोर्ट ने ये बोला कि नहीं, ये गलत है कि judiciary का अपॉइंटमेंट सरकार के हाथ में हो और judiciary के इंडिपेंडेंस को प्रोटेक्ट करने के लिए ज़रूरी है कि इसका कंट्रोल सुप्रीम कोर्ट या judiciary के ही हाथ में हो। तो सुप्रीम कोर्ट के जो पांच सीनियर जजेस हैं उनका कोलिजियम तय करेगा। और उन्होंने ये भी ले डाउन कर दिया कि हम लोग रेकमेंड करेंगे और उसके बाद सरकार को अगर कोई आपत्ति है तो वो एक बार वापस कर सकती है विथ रीजंस कि भाई हमको क्यों इस पर, इस जज के अपॉइंटमेंट पे आपत्ति है। उसके बाद अगर कोलिजियम यूनैनिमसली रीइटरेट करता है तब आपको अपॉइंटमेंट करना पड़ेगा। ये कानून ले डाउन कर दिया। लेकिन इस सरकार ने एक नया तरीका अख्तियार किया कि कोलिजियम के रिकमेंडेशन अगर हमको नहीं अच्छे लगते, अगर हमको लगता है कि जो ये जज है ये बहुत इंडिपेंडेंट है, हमारी बात नहीं मानेगा, तो हम इसका अपॉइंटमेंट नहीं होने देंगे। अब वो क्या करते हैं, रिकमेंडेशन पर जवाब ही नहीं देते, बैठे रहते हैं। अब जब तक सरकार जवाब ना दे या नोटिफाई ना करे तब तक अपॉइंटमेंट होता नहीं। उसके बाद कभी-कभी जब जवाब देते हैं और ऑब्जेक्शन उठाते हैं और यूनैनिमसली रीइटरेट भी हो जाता है कोलिजियम से, तब भी अपॉइंटमेंट नहीं करते। हमने बहुत सारे केसेस देखे कि सालों साल तक या तो रिकमेंडेशन पर बैठे रहते हैं या रीइटरेशन के बाद भी अपॉइंटमेंट नहीं करते। हम लोगों ने सुप्रीम कोर्ट में ये केस फाइल किया कि भाई देखिए आपके कानून का वायलेशन हो रहा है, आप इनके खिलाफ कंटेम्प्ट निकालिए। लॉ सेक्रेटरी, लॉ मिनिस्टर, ये तो बिल्कुल कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट है। या तो आप ये बोल दीजिए कि भाई डीम्ड अपॉइंटमेंट हो जाएगा, और या फिर आप इनके खिलाफ कंटेम्प्ट करिए। तो उनकी किसी की हिम्मत ही नहीं है इनके खिलाफ कंटेम्प्ट करने की। बार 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 ये केस आता रहा, बार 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 हम लोग ये कहते रहे, बार बार बस वो रिक्वेस्ट करते रहे गवर्नमेंट से कि हम हाथ जोड़ के आपसे रिक्वेस्ट करते हैं, माए बाप प्लीज़ हमारी बात मान लीजिए। तो <clears throat> तो अनफॉर्चुनेटली जो इंडिपेंडेंट जजेस हैं उनका अपॉइंटमेंट ही नहीं होने दे रही। कभी-कभी ऐसा होता है कि एक दो इंडिपेंडेंट जजेस का अपॉइंटमेंट हो जाता है, सरकार ये कहती है कि अच्छा आप इनका चाहते हैं, चलिए दो हमारे कर दीजिए, तब हम इनका अलाउ कर देंगे।
तो ये ये भी हो रहा है। चौथा जो सबसे भयानक रीज़न है वो ये है कि हमने ये बात कई सोर्सेस से सुनी है और बिल्कुल सही लगती है कि सरकार ने तरीका निकाला है कि हर जज के ऊपर सारी एजेंसीज का इस्तेमाल करके, आईबी, सीबीआई, इनकम टैक्स, ईडी सब का इस्तेमाल करके एक डोसियर बनाती है कि अच्छा इस जज की कोई कमज़ोरी है क्या कहीं, इसके कोई बच्चों की, इसके स्पाउस की कोई कमज़ोरी है क्या? और अगर कोई कमज़ोर नब्ज़ पकड़ ली किसी भी जज की तो उससे फिर उनको इन्फ्लुएंस करती है। और अगर वो जज चीफ जस्टिस ऑफ India है तब तो आधी न्यायपालिका आपके हाथ में आ गई, क्योंकि चीफ जस्टिस ऑफ India के दो और बड़े रोल होते हैं अपार्ट फ्रॉम बीइंग अ जज। पहला रोल कि वो मास्टर ऑफ रोस्टर माना जाता है, जो तय करता है कि कौन सा केस कौन सा जज सुनेगा। दो इसके बारे में रूल्स बने हुए हैं, प्रैक्टिस रूल्स बने हुए हैं, लेकिन हम देख रहे हैं कि कई बार चीफ जस्टिस जो हैं उन रूल्स की धज्जियां उड़ाकर, उन रूल्स को वायलेट करके बिल्कुल जो पॉलिटिकली सेंसिटिव केसेस हैं वो बिल्कुल उन अपने चहेते जजेस के सामने भेजते हैं जिनका पता है कि भाई ये इस तरह से इस केस का फैसला करेंगे। और ये बार-बार हमने देखा है, कई बार तो चीफ जस्टिस जो हैं अपने ही केस में खुद बैठ जाते हैं। गोगोई साहब अपने ही सेक्सुअल हैरेसमेंट के केस में बैठ गए, दीपक मिश्रा साहब अपने ही केस में उन्होंने कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बनाकर खुद बैठ गए, जो मेडिकल कॉलेज स्कैम वाला केस था। तो मास्टर ऑफ रोस्टर की ऐसी पावर है, और यही बात जो चार चीफ जस्टिस थे, चार सीनियर जजेस थे सुप्रीम कोर्ट के, नंबर टू, नंबर थ्री, नंबर फोर, नंबर फाइव, उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके यही बात बोली थी कि उस समय के मौजूदा चीफ जस्टिस अपने मास्टर ऑफ रोस्टर की पावर का दुरुपयोग कर रहे हैं, जिससे हमारा लोकतंत्र खतरे में है। तो एक तो ये बहुत बड़ी पावर है जिसको, जिसका दुरुपयोग करके कोई भी चीफ जस्टिस ये तय कर सकता है कि कोई भी पॉलिटिकली सेंसिटिव केस किस तरह से तय होगा। और अगर वो सरकार के कब्ज़े में आ जाता है किसी भी वजह से, उसकी कोई कमज़ोर नब्ज़ अगर सरकार ने पकड़ ली, तब फिर वो सारे पॉलिटिकली सेंसिटिव केसेस ऐसे जज या ऐसी बेंच के सामने भेजता है जिसका पता है कि सरकार के हक में करेंगे। ये सबको पता होता है कि कौन से जजेस सरकारी जजेस हैं, कौन से जजेस कमज़ोर जजेस हैं, कौन से जजेस इंडिपेंडेंट जजेस हैं, सबको पता होता है। जब मैंने ये <clears throat> कौन से करप्ट जजेस हैं, जब मैंने ये बात बोली थी कि half in my view about half of the last 16-17 chief justices have been corrupt, तो उस पर जब मेरे खिलाफ कंटेम्प्ट नोटिस इशू किया कोर्ट ने, तो मेरे फादर ने उसमें एक इंटरवेंशन फाइल करा। मैंने तो नाम नहीं बोले थे 16-17 चीफ जस्टिसेस के, उन्होंने बाकायदा सारे नाम लेकर एक लिस्ट फाइल करी और सबके सामने लिख दिया corrupt corrupt corrupt, honest honest honest, और दो के सामने क्वेश्चन मार्क। उसमें 16 में से 8 उन्होंने करप्ट मार्क करे, 6 ऑनेस्ट मार्क करे, 2 के सामने क्वेश्चन मार्क लगाया। और वो मुझसे बताते थे कि मैं एक एक्सरसाइज करता हूँ कभी-कभी कि जब बार एसोसिएशन में बैठा होता हूँ तो कोई सीनियर लॉयर से <coughs> वो लिस्ट दिखाता हूँ 16 की, उसमें ये नहीं लिखा होता कौन करप्ट कौन ऑनेस्ट। मैं उनसे पूछता हूँ कि देखिए इन 16 में आप टिक कर दीजिए कि इनको आप करप्ट मानते हैं। कहते थे 90% ऑफ द टाइम वही 8 नाम टिक करे जाते थे जो मैंने जिनको करप्ट बोला था। इसलिए सुप्रीम कोर्ट में सबको पता होता है और ख़ासकर चीफ जस्टिस को तो बिल्कुल पता होता है कि कौन सा जज किस टाइप का है। तो इसलिए हर केस का कैसे निपटारा हो, वो चीफ जस्टिस अगर अपनी मास्टर ऑफ रोस्टर पावर का दुरुपयोग करे तो वो तय कर सकता है। <clears throat> दूसरा पावर एक चीफ जस्टिस के पास और होती है जिसको कहते हैं he is the prime mover in the matter of judicial appointments. यानी कि जब कोलिजियम, कोलिजियम तो 5 जजों का होता है, वो जब फैसला लेता है कि हम इन 3 जजेस को अपॉइंट करना चाहते हैं, तो चीफ जस्टिस वो कोलिजियम का डिसीजन गवर्नमेंट को भेजता है। अगर गवर्नमेंट का प्रेशर आया या चीफ जस्टिस खुद नहीं चाहता था कुछ लोगों को और बाकी मेंबर्स ऑफ द कोलिजियम चाहते थे, उसलिए इसलिए कोलिजियम ने फैसला ले लिया, तो चीफ जस्टिस अगर उस रिकमेंडेशन को फ्रस्ट्रेट करना चाहता है तो वो रिकमेंडेशन आगे भेजता ही नहीं। और कई बार ऐसा हुआ है, जस्टिस मदन लोकुर ने अपने इंटरव्यू में बताया था कि 2 जजेस का नाम कोलिजियम ने तय किया था सुप्रीम कोर्ट लाने के लिए, लेकिन उनका नाम गोगोई साहब ने आगे भेजा ही नहीं।
क्योंकि सरकार नहीं चाहती थी उनको, उन जजेस को। तो इस वजह से अगर चीफ जस्टिस को किसी तरह से सरकार ने घेर लिया तो आधी न्यायपालिका सरकार के हाथ में आ जाती है। अब सवाल यह है कि इसका हम लोग क्या कर सकते हैं। देखिए, इसमें कई Reforms की ज़रूरत है। पहली बात तो ये है कि <clears throat> चलिए Reforms के बा-, बारे में मैं बाद में बात करूंगा, पहले जुडिशल Accountability के बारे में बात कर लेता हूँ। तो ये तो इंडिपेंडेंस की बात हो गई कि इंडिपेंडेंस क्यों चरमरा गई है, और जिसकी वजह से जैसे उन चार जजेस ने बोला कि लोकतंत्र खतरे में आ गया है, क्योंकि जब न्यायपालिका की इंडिपेंडेंस चरमरा जाए तो फिर ना तो हमारे मौलिक अधिकार की रक्षा होगी, ना संविधान की रक्षा होगी, ना <clears throat> लोकतंत्र की रक्षा होगी, और यही हो रहा है। दूसरी प्रॉब्लम यह है जुडिशल Accountability की, यानी जवाबदेही की, कि अगर कोई जज करप्ट हो जाए या मिसकॉन्डक्ट करने लगे या अपनी पावर्स का दुरुपयोग करने लगे तो उसका क्या होगा। संविधान में न्यायपालिका को प्रोटेक्ट करने के लिए, उसकी स्वतंत्रता प्रोटेक्ट करने के लिए ये कह दिया है कि भाई रिमूवल किसी जज का सिर्फ इम्पीचमेंट के थ्रू हो सकता है, और इम्पीचमेंट को बहुत डिफ़िकल्ट प्रोसेस बना दिया कि पहले तो हंड्रेड एम पी साइन करके इम्पीचमेंट मोशन दें, फिर स्पीकर या वाइस, वाइस प्रेसिडेंट उसको एडमिट करे, फिर तीन जजों की इंक्वायरी कमेटी बनाई जाती है, वो उसका ट्रायल करे, और उसके बाद अगर वो होल्ड करते हैं कि भाई ये गिल्टी हैं ऑफ सीरियस मिसकॉन्डक्ट, तब मामला फिर से पार्लियामेंट में जाता है और दोनों हाउसेस में टू थर्ड मेजॉरिटी से पास होना होता है, Lok Sabha राज्यसभा में, and an absolute majority of the total strength of the house. तो रामास्वामी के केस में क्या हुआ, हम लोगों ने इम्पीचमेंट मोशन बनाया, बहुत सारे चार्जेस का एविडेंस निकाला, <clears throat> एक सौ पच्चीस एम पी से साइन कराया, स्पीकर को दिया, स्पीकर ने एडमिट कर लिया, एक अच्छी इंक्वायरी कमेटी बनाई जिसमें, जिसके चेयरमैन जस्टिस सावंत थे, दो और बड़े अच्छे जजेस थे, जस्टिस पी डी देसाई थे जो बहुत ही लेजेंडरी जज, अ, <coughs> महाराष्ट्र और, अ, यहाँ अहमदाबाद के रहे हैं, और एक जूरिस्ट थे जस्टिस चिन्नप्पा रेड्डी, बहुत बढ़िया इंक्वायरी कमेटी थी एक्चुअली उस बार <laughs> क्योंकि उसमें ये लिखा है, रवि रे चीफ स्पीकर थे उस समय, और स्पीकर तो कानून में ये लिखा है कि that the speaker has to decide the inquiry committee after consulting the chief justice of India. Chief justice उस समय रंगनाथ मिश्रा थे, जिनकी रेपुटेशन बहुत अच्छी नहीं थी, तो उनको पूछना था, उनको कंसल्ट करना था। तो मेरे फादर ने एडवाइस किया रवि रे साहब को कि देखिए आप उनसे ये मत पूछिएगा कि किन जजों को हम अपॉइंट करें, आप उनसे ये बोलिए कि हम इन तीन जजों को अपॉइंट करना चाहते हैं, आपकी कोई आपत्ति है क्या? <laughs> तो उन्होंने इन तीन का नाम बोला और सीधा पूछा कि, कि इन तीन जजेस में से आपकी कोई आपत्ति है क्या? तो कहते हैं नहीं, आपत्ति तो नहीं है। तो उन्होंने बोला ठीक है, बस thank you. <laughs> हो गया कंसल्टेशन। तो इस वजह से उन लोगों ने उनको, क्योंकि अच्छे जजेस थे, बहुत ईमानदार, होशियार, स्ट्रॉन्ग, इंडिपेंडेंट, तो उन्होंने ट्रायल कंक्लूड करके बोल दिया कि हाँ, इन्होंने बहुत सीरियस मिसकॉन्डक्ट किया है। मामला पार्लियामेंट में वापस गया वोटिंग के लिए। Congress पार्टी उस समय मेजॉरिटी में थी, उनकी सरकार थी, उन्होंने डिसाइड कर लिया कि भाई हम एब्सटेन करेंगे, और Lok Sabha में उन्होंने सबने एब्सटेन कर लिया, विद the result कि जो रेजोल्यूशन था फॉर रिमूवल ऑफ the जज वो यूनैनिमसली तो पास हुआ, लेकिन absolute majority of the total strength of the house नहीं हो पाई। <clears throat> दो सौ बहत्तर वोट चाहिए थे, वो, वो नहीं थे, तो इसलिए फेल हो गया। अभी दूसरा जो एक दीपक मिश्रा का इम्पीचमेंट की कोशिश हुई कि वो उनके खिलाफ कई बहुत सारे सीरियस चार्जेस थे, हम ही लोगों ने इम्पीचमेंट मोशन उनका ड्रॉ किया था। Congress पार्टी ने हिम्मत करके कुछ अपने एमपी से साइन करा के, कुछ और एमपी से साइन करा के, ऑपोजिशन के एमपी से साइन करा के राज्यसभा में दे दिया। राज्यसभा में वाइस प्रेसिडेंट के सामने जाता है, उनको एडमिट करना होता है, वो तो पॉलिटिकल आदमी थे, उन्होंने रिजेक्ट कर दिया। उसको चैलेंज किया गया रिजेक्शन को सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट में बेंच कौन बनाता है? वही चीफ जस्टिस जिनके खिलाफ इम्पीचमेंट मोशन था। उन्होंने बेंच बना दी और उस बेंच ने बोल दिया कि नहीं, ये रिजेक्शन ठीक है, वो उसके वाइस प्रेसिडेंट के ऊपर है, वो चाहे तो एक्सेप्ट करे चाहे रिजेक्ट करे।
तो ये जो इम्पीचमेंट का प्रोसेस है ये बिल्कुल ठीक नहीं है जुडिशल Accountability के लिए। ये तो एक तो <clears throat> पॉलिटिकल प्रोसेस है, बहुत मुश्किल प्रोसेस है, वगैरह वगैरह। उसके बाद फिर जब जस्टिस वर्मा चीफ जस्टिस थे तो उन्होंने एक चीफ जस्टिस कॉन्फ्रेंस करी, सारे हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस को बुलाया और एक कोड ऑफ कंडक्ट ड्रॉ अप किया सारे जजों के लिए। ये दूसरी बात है कि वो कोड ऑफ कंडक्ट आज बहुत सारे जजेस नहीं फॉलो कर रहे हैं। उसमें तो ये भी है कि आप पॉलिटिशियंस के मीटिंग्स वगैरह में नहीं जाएंगे, पॉलिटिशियंस वगैरह से नहीं मिलेंगे, ये सब भी है। लेकिन आज तो हम देख रहे हैं कि बहुत सारे जजेस जो हैं वो तो खुले मंच पर कह देते हैं कि Prime Minister is my hero, ये ही इज़ क्या क्या बोल दिया था इन्होंने, ये मिश्रा जो थे कि हाँ, he is a visionary and so on and so forth. तो <clears throat> तो उस कोड ऑफ कंडक्ट को एनफोर्स करने के लिए उन्होंने बोला कि हम एक इन हाउस कमेटी बनाएंगे। अगर कोई कंप्लेंट आती है किसी जज के ख़िलाफ़ तो एक इन हाउस कमेटी बनेगी, वो चीफ जस्टिस बनाएगा और उनसे इंक्वायरी करवाएंगे कि उसमें एक सिटिंग जज होगा सुप्रीम कोर्ट का, एक सिटिंग चीफ जस्टिस होगा हाई कोर्ट का, एक और कोई होगा, और ये इंक्वायरी करेंगे। और फिर अगर इंक्वायरी में हमने पाया कि भाई ये ठीक नहीं है तो हम इम्पीचमेंट रेकमेंड कर देंगे, ये बोला गया। लेकिन होता क्या है कि हम लोगों ने इतने सारे जजों के ख़िलाफ़ कंप्लेंट्स दी चीफ जस्टिसेस को, ज़्यादातर सब बगैर देखे कूड़े में फेंक दिए जाते हैं या देखकर कूड़े में फेंक दिए जाते हैं कि क्योंकि जिस जज के ख़िलाफ़ कंप्लेंट है उसका कोई ना कोई कनेक्शन है चीफ जस्टिस के साथ, सब कनेक्शन निकाल ही लेते हैं, बना ही लेते हैं। ये जो कहते हैं ना कि जुडिशल ब्रदरहुड, इसमें बहुत ट्रुथ है। There is a brotherhood among जजेस। <clears throat> तो इसलिए वो भी नहीं, कुछ ठोस उपाय नहीं है। फिर एक judicial standards and Accountability bill लाया गया जिसमें बनाया कि भाई एक जुडिशल Accountability कमीशन होगा, उसमें फला लोग होंगे, कुछ सुप्रीम कोर्ट के जजेस, कुछ और जूरिस्ट, कुछ लॉ मिनिस्टर। लेकिन जो कंप्लेंट आएगी किसी जज के ख़िलाफ़ वो सबसे पहले उसी हाई कोर्ट के तीन जजेस के सामने भेजी जाएगी और वो लोग अगर पाएँ कि भाई कुछ गड़बड़ है तब फिर वो आगे बढ़ेगी। अब प्रॉब्लम तो ये है कि जो जो जुडिशल ब्रदरहुड होता है उसमें वो मामला आगे बढ़ता ही नहीं। तो खैर उस बिल पर बड़े ऑब्जेक्शंस हुए। फिर ये हुआ कि आखिर में अगर मान लीजिए जुडिशल कमीशन ने कुछ तय भी किया कि भाई हाँ ये जज गड़बड़ है, इसने मिसकॉन्डक्ट किया है, इसको हटाना चाहिए, तब फिर से मामला पार्लियामेंट में जाएगा इम्पीचमेंट के लिए। तो उससे भी कोई ख़ास फ़ायदा नहीं होता था, बस इतना फ़ायदा होता था कि भाई सौ एम पीज़ के जो साइन कराने होते हैं इम्पीचमेंट मोशन पर, उसकी ज़रूरत नहीं होती थी। एक दूसरा रास्ता भी था इम्पीचमेंट को शुरू करने का, <clears throat> तो वो भी कोई ठीक नहीं। व्हाट जो हम लोगों की ज़रूरत है वो तो एक बिल्कुल इंडिपेंडेंट जुडिशल कंप्लेंट्स अथॉरिटी या जुडिशल कॉन्डक्ट कमीशन कह सकते हैं, जो भी उसका नाम रखिए, जो सरकार से भी इंडिपेंडेंट हो, judiciary से भी इंडिपेंडेंट हो, जिसमें कुछ रिटायर्ड जजेस हो सकते हैं लेकिन कुछ और भी लोग होने चाहिए जिनके सामने लोग कंप्लेंट्स भेजें, वो लोग उसकी इंक्वायरी, उनके पास एक इन्वेस्टिगेटिव मशीनरी भी हो जो उसके ज़रिए इन्वेस्टिगेशन भी करा सकें। उसके बाद फिर जज का ट्रायल होल्ड करके, और अगर वो फिर होल्ड करें कि उसने मिसकॉन्डक्ट किया, उसको रिमूव होना चाहिए, तो वो रिमूवल या कोई भी और डिसिप्लिनरी एक्शन उस जज के खिलाफ सजेस्ट कर सकते हैं, और वो जो भी वो जुडिशल कॉन्डक्ट कमीशन जो तय करेगा वो फिर मान्य होगा, फिर कोई पार्लियामेंट वगैरह में नहीं जाना होगा। ऐसा होना चाहिए, लेकिन ऐसा कोई करना ही नहीं चाहता। judiciary तो बिल्कुल ही नहीं चाहती और सरकार भी नहीं चाहती। सरकार चाहती है कि भाई ये ठीक है, आ, आ, इनकी Accountability ना रहे सो लॉन्ग एज ये हमारा काम करते रहें। <clears throat> तो वही सब चल रहा है। तो देखिए Reforms तो बहुत सारे चाहिए हम लोगों को judiciary में। सबसे पहले तो ये प्रॉब्लम है कि आधे से ज़्यादा लोग इस देश के 80 परसेंट लोग तो judiciary को इसलिए नहीं एक्सेस कर पाते क्योंकि उनके पास वकील के पैसे नहीं हैं। उसके लिए ग्राम न्यायालय का कानून बना कि ग्राम न्यायालय बनाए जाएंगे जिसमें जजेस होंगे जो कि सब तहसील लेवल यानी कि वार्ड लेवल पर होंगे, और <clears throat> उसमें जो प्रोसीजर होगा वो स्ट्रिक्टली सीआरपीसी सीपीसी वाला नहीं, कोई ज़रूरी नहीं है। वो जो ग्राम न्यायालय हैं वो कोई भी ऐसा प्रोसीजर अडॉप्ट कर सकते हैं जो कि त्वरित न्याय के लिए ठीक हो और जिसमें प्रिंसिपल्स ऑफ नेचुरल जस्टिस को आप फॉलो करें, यानी कि हर एक आदमी को अपॉर्चुनिटी देनी होगी।
अब वो कानून बने हुए भी अब तेरह साल हो गए, तेरह चौदह साल हो गए, और अभी तक उसको कार्यान्वित नहीं किया गया। हार्डली कोई ग्राम न्यायालय बने हैं हिंदुस्तान में, हार्डली कोई कार्यान्वित हुए हैं। सो एक्चुअली तो हम लोगों को उस तरह के न्यायालय बनाने की ज़रूरत है जिसमें कि आम आदमी बगैर वकील के जा सके, एक इनफॉर्मल कोर्ट सिस्टम होना चाहिए। उसके अलावा बार बार जुडिशल ये जो हमारी जो लॉ कमीशंस हैं, ये बार बार कह चुकी हैं कि भाई हमको जजेस की स्ट्रेंथ बढ़ाने की ज़रूरत है। और बढ़ाने का तो छोड़ दीजिए, अभी भी करीब thirty to forty percent vacancies हैं हमारी एग्जिस्टिंग judiciary में, थर्टी टू फोर्टी परसेंट। मतलब हम लोग जब कोर्ट में पी I else file करते हैं कि भाई ये सिविल सर्विस Reforms होने चाहिए या पुलिस Reforms होने चाहिए, उस पर तो कभी कभी कुछ कुछ सुप्रीम कोर्ट कर देता है, लेकिन हम लोग ये पी I L अगर फाइल करते हैं कि जुडिशल Reforms होने चाहिए, उस पर कुछ नहीं होता। <clears throat> फिर अपॉइंटमेंट्स का जो सिस्टम है, एक्चुअली एक फुल टाइम कमीशन होना चाहिए। ये जो सिस्टम अभी बना हुआ है ना कोलिजियम का, कोलिजियम वाले में भी खूब भाई भतीजावाद चलता है। उसका रीज़न ये है कि जो जजेस, सिटिंग जजेस हैं, सीनियर फाइव जजेस, उनके पास तो जुडिशल वर्क ही इतना होता है कि वो इस तरह के एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क के लिए समय नहीं निकाल सकते। क्योंकि अगर आपको हर साल हर साल हाई कोर्ट्स और सुप्रीम कोर्ट में कम से कम सौ जजेस का अपॉइंटमेंट होता है। अब सौ जजेस का अगर आप अपॉइंटमेंट कर रहे हैं तो उनके लिए आपको हज़ार लोगों का को शॉर्टलिस्ट करना पड़ेगा, हज़ार लोगों को देखना पड़ेगा, उनमें से आप छांटेंगे। हज़ार लोगों का देखने के लिए, एक एक जने का रिकॉर्ड देखने के लिए आपको एक एक दिन से ज़्यादा लगेगा। आप कैसे एक साल में आप जुडिशल वर्क भी कर रहे हैं, हज़ार लोगों का कैसे देख लेंगे? और इस वजह से होता यह है कि हर एक अपॉइंटमेंट इस तरह से हो रहा है कि भाई किसी चीफ जस्टिस ने बोल दिया, अरे भाई हम तो उसको जानते हैं तो बड़ा अच्छा जज है, बाकी लोग कह देते हैं कि हाँ हाँ ठीक है चलो इसको अपॉइंटमेंट कर देते हैं। इसी तरह से पूरा सिस्टम जुडिशल अपॉइंटमेंट्स का चल रहा है। पहले तो खैर और भी ख़राब था कि भाई लॉ मिनिस्टर खुद अपॉइंट करता था। तो जैसे किसी ने बोला था, शायद जेठमलानी ने, कि in order to become a जज you know don't need to know the law, you need to know the law minister. So so उससे थोड़ा सा बेहतर हुआ, थोड़ा सा ज़्यादा इंडिपेंडेंट जजेस अपॉइंट होने लगे कोलिजियम में, लेकिन ये भी कोई सेटिस्फैक्ट्री सिस्टम नहीं है। तो हम लोगों को एक full time judicial appointments commission की ज़रूरत है जो सरकार से भी इंडिपेंडेंट हो। judiciary से इंडिपेंडेंट पूरा होने की ज़रूरत नहीं है उसमें, जुडिशल कॉन्डक्ट कमीशन को judiciary से इंडिपेंडेंट होने की ज़रूरत है, जुडिशल अपॉइंटमेंट कमीशन को ज़रूरत नहीं है। सरकार से इंडिपेंडेंस की तो ज़रूरत है, सरकार से बिल्कुल इंडिपेंडेंट होना चाहिए, उसमें सरकार का कोई हस्तक्षेप नहीं होना चाहिए, लेकिन वो फुल टाइम बॉडी होनी चाहिए और वो ऐसी बॉडी होनी चाहिए बहुत हाई पावर्ड, जिनका सिलेक्शन भी एक बहुत सोच समझ कर एक तरीके से किया जाए जिससे कि प्रॉपर लोग उसमें सेलेक्ट हो पाएँ। फिर इंडिपेंडेंस को इंश्योर करने के लिए पोस्ट रिटायरमेंट जॉब्स का जो सिलसिला है, ये तो हमको आ, बिल्कुल सरकार के हाथ से बाहर निकालना होगा। मैं नहीं ये नहीं कहता कि किसी जज को पोस्ट रिटायरमेंट जॉब नहीं दिया जा सकता, कई जगह दिया जाना चाहिए, लेकिन उसका कोई उसमें कोई सरकार का बिल्कुल भी रोल नहीं होना चाहिए। या तो वही जुडिशल अपॉइंटमेंट्स कमीशन जो एक इंडिपेंडेंट फुल टाइम बॉडी है वही तय करे कि किस जज को कौन सा पोस्ट रिटायरमेंट जॉब दिया जा सकता है। और उसके अलावा ये <clears throat> मास्टर ऑफ रोस्टर का जो सिस्टम है इसको बदलना चाहिए। हम लोगों ने एक पिटिशन भी फाइल करी थी, उस केस का नाम ही है, हमारे फादर पिटिशनर थे उसमें, Shanti Bhushan versus Union of India, कि भाई ये मास्टर ऑफ रोस्टर एक आदमी नहीं होना चाहिए, उसमें आप पांच जजेस का कोलिजियम, सीनियर जजेस का कोलिजियम को रोस्टर की जिम्मेदारी दे दीजिए। रोस्टर एक बार बन जाए, रोस्टर का मतलब ये होता है कि कौन सी बेंच किस तरह के केसेस से डील करेगी। उसके बाद अगर मान लीजिए तीन चार बेंचेस हैं एक ही तरह के केस से डील करने के लिए, तो फिर उनमें से किसके पास जाए वो एकदम रैंडमली जाए कंप्यूटर से। तो <clears throat> तो बहुत सारे Reforms होने की ज़रूरत है। अब सवाल यह है कि वो Reforms होएंगे कैसे, कौन करेगा। देखिए, सरकार को तो इसमें कोई इंटरेस्ट नहीं है कि judiciary में कोई Reforms हों, क्योंकि सरकार को इसकी कोई चिंता नहीं है कि आम आदमी को न्याय मिले कि ना मिले, और सरकार तो ये चाहती ही नहीं कि आम आदमी के मौलिक अधिकारों की रक्षा हो या लोकतंत्र की रक्षा हो या <clears throat> संविधान की रक्षा हो। सर, ये मौजूदा सरकार तो इन सब चीज़ों को ध्वस्त कर रही है, तो उनको तो ये सूट करता है कि न्यायपालिका ऐसी चरमराई हुई रहे, ऐसी कमज़ोर रहे। अभी दुष्यंत दवे का एक इंटरव्यू लाइव लॉ में परसों आया है, बहुत अच्छा इंटरव्यू है, आप लोग को देखना चाहिए, जिसमें वो कहते हैं कि सुप्रीम कोर्ट आज पूरे हिंदुस्तान के इतिहास में सबसे कमज़ोर सुप्रीम कोर्ट है, और मैं उस बात से पूरा सहमत हूँ। तो सरकार तो यही चाहती है कि बिल्कुल कमज़ोर रहे, सरकार के सामने खड़ी ना हो पाए, तो इसलिए वो तो कोई Reforms नहीं करना चाहती। उनको तो ये सूट करता है, इस तरह की चरमराई हुई न्यायिक व्यवस्था सरकार को सूट करती है। न्यायपालिका भी नहीं करना चाहती, ये अनफॉर्चुनेट चीज़ है, बहुत अनफॉर्चुनेट है। जब हमने वो वो वाला केस जब किया ना, आ, वो मेडिकल कॉलेज स्कैम वाला, हम लोग तो सुप्रीम कोर्ट इसलिए गए क्योंकि हमको एक विसल ब्लोअर, सीबीआई का विसल ब्लोअर, वो दस्तावेज़ दे गया जिसमें लिखा था, जिसमें इन्होंने सीबीआई ने एक जो रिटायर्ड चीफ जस्टिस थे उड़ीसा के, जो कि उस समय के जो चीफ जस्टिस दीपक मिश्रा से बहुत नज़दीकी माने जाते थे, कुद्दूसी साहब, उनका और जो मेडिकल कॉलेज का जो ओनर था उनके बीच में कॉन्वर्सेशन टेप कर लिया था, टैप कर लिया था। तो वो कुद्दूसी साहब उससे कह रहे हैं कि भाई कप्तान से बात हो गई है, ये केस दीपक मिश्रा साहब के सामने चल रहा था, तो कह रहे हैं कप्तान से बात हो गई, उनको तीन गमले पहुंचाने होंगे, तुम्हारा केस हो जाएगा, तीन गमले पहुंचा देना। तो अब हम लोगों ने पिटिशन ये फाइल करी कि देखिए बड़ा ख़तरनाक है कि सीबीआई जो है, जो हमारे सिटिंग चीफ जस्टिस हैं उनका इन्वेस्टिगेशन कर रही है, और सीबीआई तो सरकारी संस्था है, तो इसलिए एक सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एसआईटी होनी चाहिए इसका इन्वेस्टिगेशन करने के लिए। लेकिन इन्होंने, दीपक मिश्रा ने खुद ही कॉन्स्टिट्यूशन बेंच पहले बना दी और बोल दिया कि नहीं नहीं ये केस हम तय करेंगे कि कहाँ कौन डिसाइड करेगा, कौन सुनेगा, और फिर इनके अरुण मिश्रा साहब के यहाँ जो ह्यूमन राइट्स कमीशन के चेयरमैन बन गए ना, उनके यहाँ भेज दिया। और उन्होंने बोला कि नहीं नहीं एसआईटी की कोई ज़रूरत नहीं है, सीबीआई बड़ी अच्छी संस्था है, सीबीआई करे, क्योंकि चीफ जस्टिस भी यही चाहते थे कि सीबीआई करे, क्योंकि सीबीआई अगर करेगी तो आप सरकार से डील कर सकते हैं। आप बोलते बोलेंगे सरकार से कि भाई हम आपका काम करते रहेंगे, आप बस हमको छोड़ दीजिए, हमको बख्श दीजिए। अगर सुप्रीम कोर्ट मॉनिटर्ड एसआईटी होगी तब फिर वो करना बड़ा मुश्किल है। तो इसलिए <clears throat> बहुत बार जो कमज़ोर या जो करप्ट जजेस होते हैं वो यही चाहते हैं कि भाई ये यही व्यवस्था चलती रहे, क्योंकि उसमें ये तो ऑप्शन है ना कि हम सरकार का काम करते रहेंगे, सरकार हमको छोड़ती रहेगी, फिर हमको कोई ट्रबल करने वाला नहीं। तो न्यायपालिका भी ये, दूसरी एक प्रॉब्लम ये हो गई है, ये जो सारी एक इंडस्ट्री खुल गई है आर्बिट्रेशन की। अब आर्बिट्रेशन की इंडस्ट्री इसलिए चल रही है क्योंकि मौजूदा न्यायिक व्यवस्था चरमराई हुई है और इस इंडस्ट्री में जजों को खूब, रिटायर्ड जजों को खूब पैसा बन रहा है। कोई जना कमा रहा है दो करोड़, कोई जना पाँच करोड़ साल में वगैरह वगैरह, इस इस इंडस्ट्री के द्वारा, इस इंडस्ट्री के थ्रू। तो और ज़्यादातर जजेस अब आर्बिट्रेशन कर रहे हैं, जो अच्छे अच्छे ईमानदार जजेस भी हैं वो भी आर्बिट्रेशन कर रहे हैं। और अनफॉर्चुनेटली एक काइंड ऑफ एक साइकोलॉजिकल इम्पैक्ट उसका होता है कि जजों को ये लगने लगता है कि भाई हाँ ये व्यवस्था ठीक तो है, इसमें क्या प्रॉब्लम है। उनको ये नहीं समझ में आता कि जो कॉमन मैन है उसको क्या प्रॉब्लम हो रही है। तो इस वजह से ये चलती जा रही है। तो <clears throat> judiciary भी कोई रिफॉर्म नहीं करना चाहती, कोई सब्सटैंशियल रिफॉर्म नहीं करना चाहती, तो ये कैसे होगा? ये रिफॉर्म करने के लिए फिर हम लोगों को ख़त्म हो गया, ख़त्म हो गया, फिनिश्ड फिनिश्ड। हाँ। ये रिफॉर्म करने के लिए जनता को खड़ा होना पड़ेगा। देखिए, हम लोग जो हैं, the consumers of justice are the real stakeholders in a working system of justice. जब तक एक सिटीजन्स या कंज्यूमर्स ऑफ जस्टिस का मूवमेंट नहीं बनता फॉर Judicial Reforms, तब तक ना तो सरकार कुछ करेगी ना न्यायपालिका कुछ करेगी। Judicial Reforms का एक मूवमेंट जो जैसे हमें वहाँ कश्मीर में बनाया था ना, association of parents of disappeared persons, APDP, जो भुक्त भोगी हैं, जो त्रस्त हैं इस सिस्टम से, जिनको judiciary की ज़रूरत है जस्टिस के लिए, मौलिक अधिकारों की रक्षा करवाने के लिए, उन लोगों को खड़ा होना पड़ेगा एक मूवमेंट खड़ा करने के लिए, तब जाकर कोई सुधार हो पाएंगे। यही मैं कहना चाहता था। बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.